नमस्कार, मैं हूं Dr Mrunalini Manoj और आप हमारे साथ जुड़े हैं because health is here. I am an embryologist, test tube baby maker और हम आपके साथ video share करते हैं जिसमें होती है जानकारी FERTILITY Related. FERTILITY से मेरा मतलब है female health, male health, menstrual health and couple goals यानी pregnancy के बारे में। आज का वीडियो हमारा एक कमेंट पे बेस है जो एक व्यूअर ने हमें कमेंट किया था, ये कैसे पता करें कि लेफ्ट साइड का एग रिलीज हो रहा है कि राइट साइड का और कौन सा एग हेल्दी होता है। इसी कमेंट के साथ हम आज एक और बात देखेंगे, क्या राइट साइड का एग और लेफ्ट साइड का एग रिलीज होना यानी लेफ्ट साइड का ovulation या राइट साइड का ovulation, इस बात का कोई और बेनिफिट है क्या, इस बात पे भी आज हम चर्चा करेंगे। इस वीडियो का हर एक सेंटेंस इन बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाला है, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। जो लोग ovulation के बारे में कुछ भी नहीं जानते उनके लिए पहले मैं बता दूं, ovulation ये एक महिलाओं से जुड़ी संकल्पना है। जिस तरह से महिलाओं को हर महीने में पीरियड आता है, बिल्कुल उसी तरह से उन्हें हर महीने में ovulation भी होता है। Ovulation को हिंदी में अंडोत्सर्ग कहते हैं। महिलाओं के शरीर में दो अंडाशय होते हैं, एक राइट साइड पे एक लेफ्ट साइड पे। हर महीने में एक अंडाशय से एक अंडा फुल्ली मैच्योर होके वो एक स्पेसिफिक वक्त पे फूटता है और उसमें से एक स्त्रीबीज रिलीज होता है जिसे हम ovulation ऐसा कहते हैं। वो स्त्रीबीज शुक्राणु के साथ फलित होता है, जिस प्रोसेस को हम फर्टिलाइजेशन ऐसा कहते हैं, यानी कि बच्चे की निर्मित होती है। ये जो फर्टिलाइजेशन प्रोसेस होती है ये बीजवाहक नलिका यानी फैलोपियन ट्यूब्स में होती है। उसके बाद वह बच्चा बहते हुए आगे चलकर गर्भाशय में आता है यानी यूट्रस में आता है। गर्भाशय की जो अंदरूनी परत होती है, खून की बनी हुई गद्दी जिसे हम एंडोमेट्रियम कहते हैं, उस एंडोमेट्रियम में ये बच्चा आके चिपक जाता है, स्थित हो जाता है, जिसे हम इम्प्लांटेशन ऐसा कहते हैं। बाद में गर्भाशय में बच्चा नौ महीने तक बढ़ता है, जिसे हम कहते हैं कि प्रेगनेंसी रह गई है। इस तरह से सबसे पहले ovulation, उसके बाद फर्टिलाइजेशन, उसके बाद इम्प्लांटेशन और उसके बाद प्रेगनेंसी रह गई, इस तरह से हम लोग जानते हैं। I hope आपको ovulation और pregnancy इन दोनों का एक दूसरे के साथ क्या संबंध है इस बात का पता चल गया होगा। बैक टू द कमेंट, जैसे मैंने कहा कि आ, हर महीने में एक अंडाशय से एक अंडा फुल्ली मैच्योर होके उसमें से एक रिलीज होता है। शरीर में मोस्टली, महिलाओं के शरीर में मोस्टली ये प्रोसेस अल्टरनेटिवली चलती रहती है, यानी कि अगर इस महीने में राइट साइड के ओवरी से अंडा फूट कर उसमें से स्त्री बीज निकला है तो उसके अगले महीने लेफ्ट साइड के ओवरी से अंडा फूट कर उसमें से एक रिलीज होगा यानी ovulation होगा। इसके कुछ एक्सेप्शंस भी हो सकते हैं, जैसे अगर किसी महिला में एक ही ओवरी है, किसी कारणवश एक ओवरी निकाल दी गई है या फिर एक ही ओवरी फंक्शनल है, तो ऐसे केसेस में उसी एक ओवरी से सिर्फ ovulation होते रहता है, लेकिन ऐसे केसेस बहुत रेयर होती है, बहुत कम होती है। अब बात आती है ovulation को कैसे पता करें, कैसे जाने कि महिलाओं के शरीर में ovulation कब हो रहा है। इसके बारे में ऑलरेडी हमने आपके साथ कैलेंडर मेथड शेयर किया है, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन में भी दे दूंगी। कैसे पता करें कि स्त्री के शरीर में ovulation हो रहा है? जी हाँ, जब स्त्री के शरीर में ovulation होता है तो उसके कुछ लक्षण दिखाई देते हैं। अगर आप कीन ऑब्जर्वर बनते हैं, अपनी बॉडी के लक्षणों की तरफ ध्यान से ख्याल रखकर ध्यान रखते हैं तो आपको लक्षण सारे पता चलते हैं। मैंने इससे रिलेटेड डिटेल वीडियो ovulation को कैसे जाने इसके बारे में एक डिटेल वीडियो बनाया है, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन में भी दे दूंगी, आप जाके जरूर देखिएगा। यहाँ पे भी आपको मैं शॉर्ट में समझा रही हूँ क्योंकि हम यहाँ पे अलग टॉपिक डिस्कस करें। अगर आपको नहीं समझ में आता है तो वहां पे जाके जरूर देख लीजिएगा। सबसे पहला लक्षण होता है ovulation का बेसल बॉडी टेम्परेचर इंक्रीज होना, यानी कि जिस वक्त महिलाओं में ovulation होता है उस वक्त महिलाओं का बॉडी टेम्परेचर एक डिग्री सेल्सियस से बढ़ा हुआ मिलता है। ये आप किस तरह से काउंट करें, कब करें, चार्टिंग कैसे करें, मैंने उस वीडियो में आपको समझा दिया है। उसके बाद होता है वजाइनल डिस्चार्ज। जी हाँ, जब ovulation होने वाला होता है तो स्त्रियों का वजाइनल डिस्चार्ज जो रॉ एग वाइट होता है, अंडे का जो वाइट चिपचिपा स्लिपरी स्टिकीनेस होता है, ट्रांसपेरेंट पार्ट जो होता है वाइट, बिल्कुल उस तरह से वजाइनल डिस्चार्ज देखने को मिलता है। महिलाओं में हर महीने में अलग अलग वक्त पे अलग अलग वजाइनल डिस्चार्ज देखने को मिलता है। अगर आप उसके बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, उसके लिए भी हम आपके लिए एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो ज़रूर लेके आएंगे। उसके बाद कई महिलाओं में ovulation के वक्त पेन होता है, बीस या तीस प्रतिशत महिलाओं में ही ये केसेस में देखने को मिलता है, जिसे हम मिटल स्मर्ज भी कहते हैं। कई सारी महिलाओं में एनर्जी लेवल बहुत बढ़ जाता है, वाटर रिटेंशन बढ़ जाता है, या फिर आपका सेक्सुअल डिजायर भी बढ़ जाता है। जी हाँ, बिल्कुल नेचुरल प्रोसेस होता है। एक अवेलेबल है तो वहाँ पे शुक्राणु की अवेलेबिलिटी होना ये नेचर का रूल है, तो इस वजह से उसी वक्त सेक्सुअल डिजायर का बढ़ना ये भी एक लक्षण वहाँ पे देखने को मिलता है। अगर कमेंट की बात करें तो कैसे पता करें कि कौन से साइड का ovulation होने वाला है, तो इस बात को अगर आपको पता करना है तो आप इन सारे लक्षणों के आधार पर नहीं पता कर सकते। जी हाँ, इन लक्षणों के आधार पर आप सिर्फ ovulation होने वाला है इस बात को समझ सकते हैं, लेकिन राइट साइड से या लेफ्ट साइड से इस बात का पता इन लक्षणों से नहीं चलता है, या फिर किसी भी तरह की फिजिकल एग्जामिनेशन करके भी आपको ये पता नहीं चल सकता। इस बात को जानने के लिए एक ही सिंपल तरीका है, वो है सोनोग्राफी। जी हाँ, सोनोग्राफी के जरिए ही आप जान सकते हैं कि इस बार इस महीने में ovulation राइट साइड से होने वाला है या लेफ्ट साइड से होने वाला है। अब बात करते हैं क्या वहाँ पे कोई बेनिफिट है कि आप हर महीने में सोनोग्राफी कराएं और ये जाने कि लेफ्ट साइड से ovulation होने वाला है या राइट साइड से ovulation होने वाला है। जब आप ovulation को जानकर प्रेगनेंसी प्लान करते हैं तो डेफिनेटली प्रेगनेंसी के चांसेस बढ़ जाते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है।
अब आप कहेंगे कि प्रेगनेंसी ठहरने के लिए ovulation जानना इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? जी हाँ, क्योंकि ovulation के बाद यानी अंडाशय से अंडा फूटने के बाद जो स्त्रीबीज रिलीज होता है वो स्त्रीबीज सिर्फ और सिर्फ 24 घंटे जीवित रहता है, जिंदा रहता है। मैं फिर से एक बार दोहराती हूँ, जब अंडाशय से अंडा फूटकर जो स्त्रीबीज रिलीज होता है यानी ovulation होता है, वो जो स्त्रीबीज होता है वो सिर्फ 24 घंटे तक ही स्त्री के शरीर में जीवित रहता है। अगर उन 24 घंटों के दौरान वो शुक्राणु के साथ फलित होता है यानी फर्टिलाइजेशन होता है तो ही आपको उस महीने में प्रेगनेंसी रहती है। अगर उन 24 घंटों पे वहां पे शुक्राणु की अवेलेबिलिटी नहीं होती है तो प्रेगनेंसी उस महीने में नहीं ठहरती है। इसीलिए जब ovulation होने वाला होता है तो उसके पहले के 2-3 दिन और उसके बाद के 2-3 दिन, इस तरह से 7 या 8 दिनों का जो हफ्ता होता है उसे फर्टाइल पीरियड कहा जाता है और वो प्रेगनेंसी अचीव करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। उन दिनों में अगर आप प्रेगनेंसी अचीव करना चाहते हैं, पाना चाहते हैं, प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं, तो आप उन दिनों में रेगुलर या फिर अल्टरनेट डे पे रिलेशन जरूर रखें। अब बात करते हैं लेफ्ट साइड का एग एंड राइट साइड का एग इस बारे में। हमारे समाज में लड़का होना चाहिए या लड़की होनी चाहिए, इस तरह से मनचाहा बच्चा पाने की बहुत कोशिशें की जाती है और उन्हीं कोशिशों के चलते, उन्हीं कोशिशों के चक्कर में बहुत सारे भ्रम यानी मिथ यानी गलत धारणाएं निर्माण हो चुकी है। जैसे बहुत सारे लोग मानते हैं कि अगर लेफ्ट साइड के ओवरी से ovulation हो रहा है जिस महीने में और उस महीने में प्रेगनेंसी रहती है तो बच्चा होने वाला बच्चा ये लड़का होता है, और अगर राइट साइड के ओवरी से ovulation होगा और उस वक्त उस महीने में अगर आपको प्रेगनेंसी रहती है तो आपको होने वाला बच्चा ये लड़की होगी। तो जी नहीं, ये एक बिल्कुल भी गलत बात है, मिथ है, भ्रम है, गलत धारणा है, आप इस पे विश्वास ना रखें। उसी के साथ साथ एक ऐसा भी मिथ होता है कि लेफ्ट साइड के ओवरी से अगर आपका ovulation हो रहा है तो आपके प्रेगनेंसी के चांसेस कम होते हैं या फिर प्रेगनेंसी नहीं ठहरती है जल्दी, और राइट साइड के ओवरी से अगर आपके एग रिलीज हो रहे हैं तो प्रेगनेंसी बहुत जल्दी ठहर जाती है। तो ये भी एक मिथ है, इस पर विश्वास ना करें। कई लोग तो कुछ सम विषम डेज जो बोलते हैं हम लोग, ऑड एंड इवन डेज, उसको उसका भी बहुत सारा गणित लगाते हैं कि इवन डेज पे अगर वो रिलेशन बनाते हैं तो लड़की होगी और ऑड डेज पे अगर वो रिलेशन बनाते हैं तो लड़का होगा। ऐसा नहीं होता है। ये सारी चीज़ें सिर्फ अंधश्रद्धा है, मिथ है, गलत धारणाएं है, भ्रम है, इस पे आप विश्वास ना रखें। बिल्कुल इसी तरह के कुछ और 5 बड़े मिथ है जिसके बारे में मैंने बात की, एक स्पेशल वीडियो मैंने इसके ऊपर बनाया है ओव्यूलेशन मिथ, उसका भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन में दे दूंगी, आप प्लीज जरूर जाके चेक करें। इस तरह का कोई भी भ्रम आपके मन में ना रहे। अगर कौन से साइड का एक ज्यादा हेल्दी होता है ऐसा कुछ अगर आप जानना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूं कि स्त्री बीज की जो क्वालिटी होती है, एग की जो हेल्थ होती है, वो पूरी तरह से माँ का जो ओवरऑल हेल्थ होता है उस पर डिपेंड करती है। Right side and left side के ओवरी से निकलने वाला एग की हेल्थ पूरी तरह से सेम होती है, उसका सर्वाइवल रेट सेम होता है, फर्टिलाइजेशन रेट सेम होता है, उनका फर्टिलाइजेशन कैपेसिटी सेम होता है, इम्प्लांटेशन रेट भी सेम होता है। मतलब अगर आपका उद्देश्य अगर प्रेगनेंसी पाना है, प्रेगनेंसी आप चाहते हैं, तो आपको दो ही बातों का ख्याल रखना है। एक तो आपका ovulation वक्त पे हो रहा है क्या, और जब ovulation होने वाला है तब वहाँ पे शुक्राणु की अवेलेबिलिटी है क्या। इन दोनों चीज़ों का सिर्फ आपको ध्यान में रखना है। बाकी ovulation लेफ्ट साइड से हो रहा है या राइट साइड से हो रहा है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आई होप आपको ये सारी बातें पता चल गई होगी। सिर्फ एक स्पेशल कंडीशन, मेडिकल कंडीशन होती है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। जब हम लोग सोचते हैं कि राइट साइड का एग रिलीज हो रहा है या लेफ्ट साइड का एग रिलीज हो रहा है, वो कंडीशन ये होती है कई महिलाओं में जो फैलोपियन ट्यूब्स होती है, जो इसे मैंने पहले समझाया आपको कि फर्टिलाइजेशन प्रोसेस यानी स्त्रीबीज और शुक्राणु दोनों का मिलन होना, फर्टिलाइजेशन होना, ये प्रोसेस फैलोपियन ट्यूब्स में होती है, राइट। तो ये जो फैलोपियन ट्यूब्स होती है ये कई बार महिलाओं में एक साइड की फैलोपियन ट्यूब ब्लॉक होती है, ट्यूबल ब्लॉक ब्लॉकेज जिसे कहा जाता है। अगर ऐसे केसेस में जिस साइड का ट्यूब ब्लॉक है उसी साइड का अगर एक रिलीज होने वाला है तो वैसे केसेस में उस महीने में उस महिला को प्रेगनेंसी के चांसेस ना के बराबर होते हैं। तो उस वक्त हम इस चीज़ का ख्याल रखते हैं कि एक, जिस साइड की ट्यूब उनकी ओपन है उस साइड के ओवरी से उनको एग रिलीज होना चाहिए। तो बस एक ये ही कंडीशन है जब राइट साइड का एग और लेफ्ट साइड का एग इस बारे में हम बात करते हैं या फिर सोचते हैं। अगर आप ट्यूबल ब्लॉक क्या होता है इसके बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखेगा, उसके बारे में भी हम आपके लिए एक वीडियो ज़रूर लेके आएंगे। आई होप आपको आज का वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। अगर आप चैनल पे नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और उसी के साथ साथ बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करना ना भूलिए, ताकि जब भी हम हमारा नया इंफॉर्मेटिव वीडियो अपलोड करें तो उसका सबसे पहला नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए और हमेशा हमारे साथ जुड़े रहिए, because health is here. नमस्कार।